हेलो दोस्तो आप शबका भुछ भुछ श्वागत हैं दोस्तो आज की वीडियो में हम क्लास 12 चेमिश्टी में एक इंपोर्टेंट एंड कहें कि महां इंपोर्टेंट टॉपिक बनने वाले हैं जो है हमारा प्रभावी परमाडू शंख्या जिसको हम इंगलिज में बोलते है एफेक्टिव एटोमिक नमर अब एफेक्टिव एटोमिक नमर इसको इंगलिज में बोलते हैं तो एफेक्टिव का क्या हो गया एफेक्टिव का एटोमिक का ए और नमर का क्या हो गया एन तो दोस्तो इसको हम स्वाट फोर्म में बोलते हैं ए ए ए एन है ना तो आपको एक ये नमबन निकालिए है ना तो पहले दोस्तों आपको ये तो पता हो कि संकुल का ये नमबर होता क्या है प्रभावी परमाणों संख्या होती क्या है ये तो आप पता होगा तब तो आप निकाल पाओगे ना यदि नहीं पता होगा तो कैसे निकल पाओगे तो पहले उसको सम डेखेगा सबक्षों संकुल याओग जाएगा है तो ये यह तो पता है क्या होता है को पता है क्या होता है वह दोस्ता है कि जो लेगेंड दो इलेक्ट्रोन जब केंद्री धातू परमाणू को देता है तब ये जाकर बनता है तो अब हम समझ रहे हैं प्रभावी परमाणू शंख्या तो प्रभावी परमाणू शंख्या क्या होती है दोस्तों किसी संकुल में क्या बोला मैंने किसी संकुल में जो केंद् संठ्ध्च्य होर डिय गर कि इलेक्ट्रों की शंठ्ध्य और गरेंड दौरा दिये गए इलेक्टोनों की संख्या का जो योग होता है उस योग को हम बोलते हैं शामन बै प्रभावी परमानु शंख्या एक बाद फिर से बोल रहा हूं केंद्री धातु परमानु के पास उपस्थित इलेक्टोनों की संख्या बा लिगेंड द्वारा दिये गए इलेक्टोनों की बोलते हैry प्रवाभी परमानू संख्या या फिर EAN नमबर, अब केंदरी धातू परमानू के पास कितनी संख्या होते यह इस流lakण के पास परमानू करमान के पास पास लिए अलेजू के संख्या होते है इसे यह हुता है, 26 है तो इस iron के पास कितने electron की संख्या होगी 26 होगी कितनी होगी 26 होगी अब यदि दोस्तो इस F ही पर 2 प्लस चार जा गया कितना आ गया 2 प्लस चार जा गया तो देखो 2 प्लस का मतलब होता इसने 2 electron दान कर दिये 2 electron दान कर दिये तो 26 में से 2 कम कर दो तो कितने बचेंगे 24 बचेंगे तो इसकी जोальнымट्टोनों की शंख्या है F2 पिलस पर कितनी है 24 है यादि F3 III पिलस की बात कर ले कि F3 पिलस पर कितने इलेक्ट्टोन है तो देखो F3 पिलस का मतलब क्या है इसने तीन इलेक्ट्टोन दान कर दिए है ना तो 26 में से 3 कम कर दो, कितने बचे 23, मतलब इसके पास कितने इलेक्टोनों की शंख्या है, 23 है, तो ध्यान रखना दोस्तों, जितना इसका परमाणू तुर्मांग होता है, उतनी ही इसके पास इलेक्टोनों की शंख्या होती है, या परमाणू की शंख्या होती है, समझ में आ आपको लेगेंडों की संख्या कितनी दिख रही है छे तो यह 6 लेगेंड है तो 6 लेगेंड कितने लेक्टोनों का दान करेंगे 12 करेंगे एक दो का करता है तो 6 कितने का करेंगा 12 का करेंगा है ना तो दोस्तों यदि मालने जो एफी है इस एफी के पास कितने लेक्टोन है 26 ह व rebellus लेज़न धवारा दिए गया है इतनी कितने कितने ऐलेकटोन हैं लेगए मतलब इसकी शमनखा संख्या कितनी होगी 38 यह तो मैंने सिंपैल से कुछ लिखवा नहीं आपको कुछ बताये नहीं आंगे में इसकी और भी कहानी बताऊंगा सूत्र बताऊंगा कि किस सूत्र से हम इस समनबल संख्या को निकाल सकती हैं तो पहले दोस्तों हम इसकी थियोरी देखते हैं अब दोस्तों हम इसकी परिभासा देखते हैं दोस्तों जो मैंने समझाया वही चीर यहां पर परिभासा में आपको मिलेगी क्या होगा किसी संकुल में केंद्रय धातू पर्मानु या आइन के पास उपस्थित एलेक्टौनों की संख्या बाग लिगेंड द्वारा दिये गए इलेक्टौनों की संख्या का जो योग निकल के आएगा वही योग आपका कहलाएगा प्रभावी पर्मानु संख्या या फिर EAN नमबर है ना तो दोस्तों अब आप इसका इस फॉर्मूला बनाने की कोशिस करें तो EAN नमबर का फॉर्मूला क्या होगा मान लेते हैं जो केंद्री धादू परमाणू है इस केंद्री धादू परमाणू पर बस्तिट इ dragged कि शंक्या क्या है है जैड है हैना और LEGEN de did द newsletter कि संख्या क्या है य है तो यह foreign क्या हो जाएगा nouveaux होगा क्या ठिक है बोलो होगा क्या बिलकुल होगा क्योंकि LEGEN केंद्री धादू-परमाणू कि शंक्या हमने जेड माले जो LEGEN आपको बता की रखा है कि जो लेगेंड है एक लेगेंड दो इलेक्टोनों का दान करता है यदि पांच लेगेंड है तो दस इलेक्टोन का दान करेंगे बीस है तो चालिस का दान करेंगे मतलब जितने लेगेंड होते हैं उनसे दगना वो दान करते हैं. है ना? तो यदि Legenda की शंख्या y है, तो वो दगना दान करेंगे, तो यहां पर bai की जगे हम 2y कर दें तो क्या धिख्यां? क्योंकि वो दगना दान करते हैं, तो bai की जगे क्या हो जाएगा? 2y, क्योंकि jy by है, वो electron की है लेकिन हम यह एलैक्टॉनों की शंख्या निकाल रहा है ना भाई तो जितने लिगेंड हो यह होते हैं उससे डुग भूल कर दिया है इसको डबल कर दिया श्मझाइं आपको आ ठीक है अब और समझ यह दर मांलो दुफ्टों यह जो एफी है इस एफी का परमाणू करमांग कितना है? 26 है, मतलब एफी के पास 26 इलेक्टरौन है, कितने है? 26 इलेक्टरौन है, लेकिन दोस्तों आप ये बताओ, ये तो संकुल है, और संकुल में जब संकुल बनता है, तो जो केंद्रे धातू परमाणू होता है, वो आयन के रूप में होता है इस रूप में तो आपको मिलेगा नहीं वो किस रूप में मिलेगा आपको आयन के रूप में है ना तो आयन के रूप में मिला तो मालो हमें एफी 2 प्लस के रूप में मिल गया किस के रूप में मिल गया 2 plus के रूप में मिल गया आप ये समझ ना ज़रा तो इस 2 plus का मतलब क्या है जो AP है उसने 2 electron का क्या किया है दान किया है अब 2 electron का दान किया है AP के पास total 26 electron होते हैं 2 electron इसने दान कर दिये तो इसके पास total कितने electron बचे 24 बचे तो इस 26 में से 2 को मुझे घटाना पड़ेगा ना जब तो मुझे 24 मिल पाएंगे अब यदि हो सकता है यहाँ पर 2 plus ना था 3 plus था तो इस 3 plus का मतलब क्या है इसने 3 electron दान किये अब जब 3 electron दान किये तो total कितने थे 26, 26 में से 3 घटा दो तो कितना बचा 23 बचा मतलब दोस्तो यदि आप परमाणू किर्मांक में से ओक्सी करण अवस्था को घटा दोगे तब केंद्री धातू परमाणू की total जो electron कि शंख्या है बो निकल कर आएगी समझ में आपको आ रहा है तो आप क्या करोगे दोस्तो यह जो जेड है केंद्री धातू परमाणू की electron कि शंख्या उसमें से आप ओक्सी करण अवस्था को घटा होगे तब उस केंद्री धातू परमाणू की पर उपस्थित electron कि शंख्या total मिलेगे तो दोस्तो जो EAN है इस EAN का total जो formula बनता है वो formula बनता है Z-X plus 2Y Z-X plus 2Y जहाँ पर जो Z होगा दोस्तो केंद्री धातू परमाणू का परमाणू करमाण होगा X केंद्री धातू परमाणू की ओक्सी करणा वस्था होगी और जो Y है वो लेगेंडों की क्या होगी संख्या और अलेगेंडों की संख्या का double क्या हो जाएगा, एलेक्टोनों की संख्या, तो हम तो एलेक्टोनों की संख्या पे बात कर रहे हैं, तो EAN नम्मर का z minus x plus 2y यह formula होगा, आइए दोस्तों, अब हम प्रभावी प्रमाणु संख्या निकालती हैं, EAN नमर निकालते हैं किसी संकुल का क्योंकि exam में हमें संकुल देतेता है और संकुल का पूछता है कि इसका EAN नमर बताओ तो आईए हम समझते हैं तो यह हमारे पास कुछ संकुल है इनके हमें EAN नमर निकालने हैं तो सबसे पहले तो दोस्तों जो EAN नमर होता है इस EAN नमर का फॉर्मूला होता है Z minus X plus 2Y ये चीज़ आपको पता है मैंने अब भी आपको पता दी है ना तो दोस्तों हमें क्या-क्या पता होना चाहिए जो Z है मतलब केंद्री धादू परमाणू का परमाणू करमांग पता होना चाहिए केंद्री धादू परमाणू की आक्सी करन वस्ता पता होना चाहिए और लेगेंड हमें पता होना चाहिए कि लेगेंड कितने हैं है ना तो दोस्तो हमें पता है इसमें केंद्री धादू परमाणू क्या है एफी है इसमें केंद्री धादू परमाणू सी यू है और इसमें केंद्री धादू परमाणू क्या है ये जी है हमें इसमyeong समन स्वंदभां शंख्या सब्सक्राइबिट यह यह तो चीज अमें पता चल गई अब दो दूस्त जो एफी होतां इस एफी का पर्माणुक्रमांग हो ताहां 24 सीuciones होता है net gorgeous ओर दोस्तों जो एजी होता है क्या होता है एजी इस एजी का परमाणू करमांग होता है 47 कितना होता है 47 ये तो हमें चीज़ें पता है परमाणू करमांग हमें पता चल गया अब हमें चाहिए क्या ओक्सी करण अवस्था है ना तो आप दोस्तो ओक्सी करण अवस्था इधर ही निकाल लो ठीक होता है cn की होती है minus 1 और into क्या हो जाएगा 6 बराबर 0 तो 4 एकम 4 plus x इसका इसमें multiply करो minus 6 बराबर 0 है ना तो इस 6 में से 4 को घटा दो तो क्या बचेगा minus 2 बराबर 0 तो x बराबर इसको आप इस तरफ ले जाओगी तो 2 बलब इहां से जो एफी की oxy करना बस्ता निकल के आई है वो कितनी आई है दो इतना हमने काम कर लिए तो sword में काम करोगे और हटा दोगे है ना दो निकल गए और दोस्तों यह थी आपको बहुत ज्यादा experience है तो इस अखसी करना बस्ता आप यही निकाल दोगे कैसे देखो इसकी तो आपको निकल निकल नहीं है Cn की कितनी होते एक तो 6 Cn की कितनी हो जाएगी 6 और यह k कितनी हो जाएगी 4 तो यह है तो देखो एफिक का मलब जे एफिक का परमानु कुर्मांग होता है कितना 26 तो यह 26 आ गया अब एक्स का एक्स मतलब ऑक्सी करना वस्ता तो ऑक्सी करना वस्ता हमने अभी निकाल के आपको बताई कितनी है 2 पिलस 2 अब दो अब वाय क्या है लिगेंड़ों क्स्तांक क्या तो लिगेंड luckily कि आ पर 6 है देखो Cn कितनी है 6 है इंटो 6 तो यह 26 माइनस 2 कितना हो गय चोविस और छे दूनी कितना हो गया 12 तो चोविस और बारा जोड़ तो कितना आ गया 36 मतलब दोस्तो जो केफोर एपी-CN का होल 6 है, इसमें जो एपी का एन नमर है, वो कितना आया है, 36 आया, कितना आया, 36, अब आप इसको समझ लो, तो पहले आप इसकी ओक्सि का नवस्था निकाल लो, है ना, तो दोस्तों आपको यह तो चीज पता ही है, कि जो एनेश 3 है, वो उदासीन होता है, और multiply करेंगे, तो पूरा हो जाएगा 0, और बराबर में केवाल हमें क्या मिलेगा, 2 प्लस, क्या मिलेगा हमें, 2 प्लस, चाहो तो आप समझो, CO की निकालनी है, तो X, NS3 की 0 इंटू 4, अब देखो, इस पर 2 प्लस है, तो बराबर में हम 0 तो नहीं लग सकते, क्योंकि इस पर 2 प प्लस का 2Y, तो CU, परमाणू कुर्मांग कितना है, 29, तो यह लिख दिया हमने 29, ठीके, अब माइनस X, माइनस X, माइनस X, मतलब इसकी ओक्सी करना बस्ता है, कितनी आई की दोस्तों, अभी निकाली हमने, 2, प्लस 2, अब 2 का मान कितना है, दोस्तों, 4, क्योंकि लेगेंडो और 8 को आप जोर दो, तो कितना आजाएगा, 35, तो यह नमर जो इसका निकल के आया है, वो कितना आया है, 35 निकल के आया है, ठीके, अब दोस्तों इस पर बात करें, तो पहले आप AG की ओक्सी करना बस्ता निकाल लो, है न, तो बैसे भी आपको दोस्तों निकल जाएगी, सम प्लस बन चाहो, तो आप निकाल लेना, ठीके, प्लस बन, है न, अब फॉर्मूला क्या है, E, A, N, बराबर, Z, माइनस, X, प्लस का, 2, Y, तो Z कमान कितना है, AG कि लिए, कितना, 47, तो 47, आप सी करना बस्ता कितनी निकली, एक, तो मतलब यह एक, और यह 2, है न, अब यह कमान पचास, तो मतलब इसके लिए जो E, A, N, निकल के आया है, वो कितना आया है, पचास, तो इस प्रकार से दोस्तों, आप किसी भी संकुल, का आप E, A, N, नमर है न, उन निकाल सकते हो, आसानी से, सोड तरीके से, आई होब दोस्तों कि यह चीज़ें आपको, शमंज में आ ग निकाला है, समझा है, तो दोस्तों, आई होब कि आपको वीडियो को अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा, तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करना, ना भूलें, अंगली वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक कर लिए, थैंक्यों वेर कि अर्णियों कि वीडियों, जह दो दो हैं और प्याइब करेंवान लगाइब कर माँ वीडियों, वीडियों, जदे हvate आए होगा रष union territory, और छीयों